हेलो गाइस, आज हम पढ़ेंगे दसवीं का बेसिक गणित, जिसके साथ साथ आप पाठ एक को भी कंप्लीट करेंगे। ध्यान से देखिए, पाठ एक का नाम है बहुपद। पूरा एक यूनिट में पांच चैप्टर है और आपका जो बोर्ड एग्जाम है उसमें से पाँच नंबर छः नंबर के जो बड़े छोटे जितने भी प्रश्न हैं सभी इस पूरे पांच अध्याय से आएंगे, जो कि एक यूनिट कहलाता है। उनमें सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका पहला चैप्टर, क्योंकि इसमें बहुत सारे डिफिकल्ट प्रश्न शुरुआत में ही दे दिया गया है। डिफिकल्ट क्यों है? क्योंकि सिखाने वाले आपको शायद थोड़ा हाई लेवल पे सिखाते होंगे, काफ़ी टर्म एंड कंडीशन के साथ। मैं आपको इजीली सिखाता हूँ, एकदम फ्लुएंटली, मजे से देखना। आप वीडियो को ध्यान से देखना, मैं जो भी सिखाऊंगा आपको ईजिली समझ में आएगा। आपको मैं पजल सिखाता हूँ, पजल। इसके लिए ना इस चैप्टर के जो भाग वाले क्वेश्चन, इसको सॉल्व करने के लिए आपको X Y Z का नियम पता होना चाहिए, इनका जोड़ना, इनका गुणा, इनका भाग। और अगर आपको ये नियम नहीं पता तो अभी चैनल के डिस्क्रिप्शन में जाइए, ढूंढिए, आपको एक लिंक मिलेगा जहां लिखा रहेगा X Y Z का नियम। उनको समझिए, मतलब उनको देखिए और समझिए कि इनका बेसिक क्या होता है। खैर, अगर आपने नहीं देखा है तो कोई बात नहीं, इसको देखने के बाद उसको देख लीजिएगा। यहाँ भी मैं कुछ कुछ बताता हूँ ताकि आप इसको समझ पाए। पजल खेलना है, पजल पजल कैसे खेलेंगे देखिए। एक्चुअल में बहुपद में जो पहला क्वेश्चन होता है वो होता है भाग का। किसका होता है? भाग का। हमें भाग देना है। अब भाग देना देखिए सरल कब होगा, जब मैं आपको क्वेश्चन ऐसा दूं, ठीक, ये सिंपल सा प्रश्न है, दस एक्स को भाग देना है दो एक्स वाई से, ठीक, तब ये काफी सरल हो जाता है। कैसे देखिए, आप क्या कर सकते हैं, एक्स एक्स काट सकते हैं, कट गया, दो पंचे दस, ये भी कट गया, पाँच बचा, नीचे में वाई बचा, भाई ये तो बन गया। फिर टफ कैसे होता है ये? टफ ये तब होता है जब डिवाइड करने वाले एक नहीं दो हो जाए, एक नहीं दो हो जाए। जैसे अब तक अगर मैंने ऐसी कोई भी संख्या लिखी जिनको भाग दे रहा है सिर्फ एक एक्स, तब तो ये सरल है क्योंकि ये एक्स दोनों के लिए है। तो आप ऐसे भी लिखेंगे, ये दो बार इसको लिखेंगे, ये इसके साथ कट गया, ये इसके साथ कट गया, यहाँ दस एक्स बचा, यहाँ सिर्फ पाँच बचा, ये आपका आंसर है। परंतु इसी को सॉल्व करना मुश्किल तब हो जाएगा जब ये डबल हो जाए, जो काटने वाला है वो एक नहीं, अगर दो हो जाए, कितने हो जाए दो, तब समस्या आती है कि अब कैसे काटें। यही है आपका भागफल शेषफल प्रमेय, जहां पर आपको भाज्य बराबर भागफल गुणित, भाजक बराबर भागफल गुणित शेषफल ऐसे दिया जाता है। हाँ, वो एक सूत्र है, खैर उसको छोड़िए। अब मैं आपको बताता हूँ, ये समझ गए ना। तो डिफिकल्टी यहाँ से स्टार्ट होती है, यहाँ से, ठीक। एक्स में कुछ गुणा करना है जो कि नहीं पता, इस डब्बे में आपको बताना क्या आएगा कि क्या गुणा हुआ कि वो हो गया छः एक्स की घात तीन। क्या हो गया? छः एक्स की घात तीन। अब एक्स में कुछ तो गुणा हुआ है, क्या वो छः भी हो गया, घात तीन भी हो गया, मतलब इसी एक्स के सामने छः आ गया और घात में तीन हो गया, तो किसका गुणा हुआ है? अब देखिए सिंपल सी बात, अगर मैं ये पूछूं कि एक में किसका गुणा करूं कि वो छः हो जाए, तो एक में पाँच का गुणा तो होगा नहीं, मतलब कर भी दोगे आप तो पाँच कम तो पाँच होगा, छः तो नहीं आएगा। मतलब एक में अगर कोई संख्या लाना है ना तो उसी संख्या का गुणा करना पड़ता है, दस है तो दस का, छः है तो छः का, तो छः कम छः आएगा। तो ये क्लियर हो गया कि x के सामने एक है और उसको छः में बदलना है तो छः का ही गुणा करना है, तो छः छः कम छः एक्स हो जाएगा। दूसरा, घात तीन है जबकि यहाँ एक है, एक को तीन में बदलना है तो कितना चाहिए? देखिए मैंने गुणा में सिखाया कि घातें जुड़ती हैं, जब हम x का गुणा x से करते हैं तो घातें जुड़ती हैं। तो एक तीन हो चुका है तो एक में कितना जोड़े कि तीन हो जाए, दो जोड़ने पर तीन होगा ना, तो हमें चाहिए x की घात दो। क्या चाहिए? X की घात दो। तब क्या होगा, छह कम छह, एक्स टू और एक्स वन होगा एक्स थ्री, तो इस तरह से आया x की घात थ्री, मतलब छह एक्स की घात थ्री। अब और देखिए पजल, फिर से नहीं पता क्या गुणा हुआ है, अब वो हो गया पंद्रह एक्स घात चार, <clears throat> पंद्रह एक्स घात चार। अब आपको पता चल गया होगा पंद्रह है मतलब पंद्रह का ही गुणा होगा, क्लियर। घात चार है ना और यहाँ एक है, मतलब आपको तीन घात चाहिए, क्योंकि एक में तीन जुड़ेगा तब तो चार होगा, क्लियर है। अब देखिए अगर मैं यहाँ दो एक्स लिख दूं, क्या लिख दूं, दो एक्स, यहाँ मैं दस एक्स घात तीन लिख दूं तो दो के पहाड़े में दस कैसे आएगा, दस का गुणा तो नहीं होगा, दस का होगा तो दस दूनी बीस हो जाएगा। तो दो के पहाड़े में दस पाँच बार में आता है, तो आपको पाँच का गुणा करना है, तब दो पंचे क्या होगा, दस होगा। अब एक्स घात तीन कैसे आएगी, यहाँ तो एक है, अब एक और ये तीन हो चुका है, मतलब एक में कितना जुड़ा है, दो जुड़ा है, तो आपको सिर्फ दो नहीं लिखना है, एक्स घात दो लिखना है। तो आपका आंसर आ गया पजल में, पाँच एक्स घात दो का गुणा करने पर दो एक्स हो जाएगा दस एक्स घात तीन। सिर्फ एक्स में कितने का गुणा करें कि पंद्रह एक्स घात चार हो जाए, तो पंद्रह एक्स घात तीन का गुणा करना है। अगर ये पजल आपको समझ में आ गया तो अब आपसे क्वेश्चन बहुत आसानी से बन जाएगा। हाँ, अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है। और देखिए अब मान लीजिए यहाँ दो एक्स है जिसमें कुछ गुणा हुआ, चलो यहाँ हम घात तीन भी लगा देते हैं, ठीक है। अब इसमें कुछ गुणा हुआ, पता नहीं क्या गुणा हुआ, अब हो गया सिर्फ एक्स। अरे ये कैसे हुआ, दो में गुणा होकर चार होता, छह होता, कुछ भी होता, ये दो तो गायब हो गया, घात भी कम हो गई, तीन से एक हो गया, ये कैसे हुआ? ये तो चीटिंग है। चीटिंग नहीं है, ये दिमाग का खेल है। अब लगाओ दिमाग, दो का गुणा करूं तो दो दो चार हो जाएगा, तो किसका गुणा करूं? है आइडिया? तुरंत कमेंट करके बताइए अभी, किनको पता है मुझे भी देखना है। हाँ, जो बेसिक लेवल पे सीख रहे होंगे उनको कंफ्यूजन होगा। चलिए मैं बताता हूँ करना क्या है। जब कोई चीज़ बड़े रूप में हो और छोटा हो जाए, ये एकदम अलग हो जाए, अधिकतर उस सिचुएशन में आपको गुणा करना है ऊपर में एक का, बटे में क्या होगा, अगर यहाँ का दो कटा है मतलब बटे में दो लिखिए, ठीक। अगर यहाँ दस होता तो मैं बटे में दस लिखता, क्योंकि वो कट चुका है, गायब हो चुका है, तो दो से दो कटेगा इसलिए मैंने दो लिखा। अब घात तीन थी, यहाँ एक हो गई, मतलब x की घात दो भी लिखूंगा। क्या लिखूंगा, x की घात दो। तो एक्चुअल में सॉल्व कैसे होगा, इसका गुणा एक के साथ होगा तो ये पूरा ऊपर आ जाएगा, ये उसके नीचे रहेगा। दो से दो कट गया, तीन एक्स में एक एक्स जाएगा, एक एक्स बचेगा ना, यही है वो। अतः आपको गुणा किसका करना था उसमें, एक बटे दो एक्स की घात दो का। समझ आया क्या? चलिए और देखिए, मैंने लिखा छः एक्स घात दो गुणित पता नहीं क्या हुआ, वो हो गया दो एक्स। क्या हो गया वो, दो एक्स। अब फिर से दिमाग लगाइए, छः कटा है और दो आया है, तो ऐसी कौन सी संख्या है जो छः को काटता है तो दो बचता है? दो तिया तो छः, मतलब तीन आएगा उसमें, लेकिन तीन दूनी छः होता है, मतलब तीन और एक एक्स कम हो चुका है, मतलब एक एक्स का भी गुणा करेंगे तब तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, एक एक्स एक एक्स कटा मतलब दो बचा, और इसमें से दो एक्स में से एक एक्स कटा तो एक एक्स बचा, अतः वह संख्या है एक बटे तीन एक्स। समझ में आ गया पजल, समझ में आया, क्लियर है? इसमें अगर डाउट है तो अभी आपको बहुत समस्या होगी, अगर इसमें डाउट नहीं है तो फिर आपको समझ में आ जाएगा, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। एक मैं और देता हूँ, हम्म दो एक्स प्लस वन में क्या गुणा हुआ कि वो बारह एक्स की घात दो प्लस छः हो गया, छः एक्स हो गया। क्या हो गया वो? छः एक्स हो गया। चलिए बताइए, दो में किसका गुणा करूं कि बारह हो जाए? दो छक्के बारह, छः का गुणा करूंगा तो मैंने छः लिखा। क्या लिखा? छः। अब घात दो हो चुकी है उसकी, छः दूनी बारह तो आ जाएगा, दो छक्के बारह तो आ जाएगा, पर घात दो है, मतलब यहाँ एक्स भी लिखना है। क्या लिखना है? एक्स। तब होगा छः कम, सॉरी छः दूनी बारह, एक्स एक्स का स्क्वायर प्लस छः कम छः एक्स। तो आपको ध्यान देना है, अगर यहाँ पर दो अंक होते हैं गुणा करने के लिए, दो अंक, तो गुणा किसमें करना है? पहले वाले अंक में, और उसी में गुणा करके हमें सामने वाली संख्या के जैसे संख्या लाना है, बाकी बगल की जो संख्या है वो बस उसमें गुणा होकर के आ जाएगा। अब आपने पजल समझ लिया ना, तो देखिए आप क्वेश्चन बनाते हैं, ठीक। अब x प्लस वन से भाग देना है दस एक्स की घात दो प्लस बीस एक्स प्लस तीस को, ठीक है। ये हो गए हमारे भाज्य, ये हो गए हमारे भाजक, यहाँ आएगा भागफल, नीचे आएगा शेषफल। चलिए बनाते हैं। तो ये भाग कुछ इस तरह से बनता है, आपको लिखना ऐसे है, लिखना ऐसे है। अब आगे देखिए ये क्या होगा, इसको यहीं खत्म करते हैं। हाँ, हमें क्या लिखना है, हमें लिखना है, हाँ हाँ हाँ, पजल जो सिखाया था उसका काम यही है। देखिए मैंने जो बताया था कि x में कुछ गुणा होगा और इधर मैं कुछ अंक देता था, अब वो क्या था ध्यान से देखिए। यहाँ जो पहला अंक होगा वो x हो, ये दो एक्स हो या जो भी हो, उसी को आपको यहाँ लिखना है। क्लियर? डब्बा बनाना है गुणा का। फिर इधर आप क्या लिखेंगे, इधर आप लिखेंगे जो यहाँ की पहली संख्या है, पहली संख्या क्या है यहाँ, दस एक्स की घात दो, ये ठीक। चलिए पहला प्रश्न है, अगर मैं दूसरा प्रश्न कुछ दूसरा दूं, हम्म, इस सिचुएशन में भी ध्यान दीजिए। मैंने बोला यहाँ पर की संख्या को पहले लिखिए, जो भी लिखा हो उसको डब्बा बनाइए, उस तरफ क्या लिखेंगे, जो यहाँ की पहली संख्या है, तो पहली संख्या यहाँ की है बीस एक्स की घात तीन। तो समझ आ गया, वो पजल का काम अब आपको समझ में आएगा। तो आपको इसको लिखना है पहली संख्या को बराबर के उस तरफ यहाँ की पहली संख्या को लिखना है। अब आपको बताना है इधर देख करके कि x में क्या गुणा करूं कि दस एक्स की घात दो हो जाए, क्या गुणा करूं, एक है इसके सामने और यहाँ दस है, तो एक को दस में बदलना है तो दस का ही गुणा करेंगे, तो पहली संख्या तो दस हो गई, घात दो लाना है ना x का, एक ही x है, मतलब आपको एक एक्स और लिखना है, सॉल्व हो गया। तो आपको गुणा करना है दस एक्स का, किसका करना है, दस एक्स का, तो आप लिखेंगे यहाँ दस एक्स। अब गुणा करेंगे तो दस एकम दस, x one x one x की घात दो, वन वन जुड़ के हो गए टू। अब इसी संख्या का गुणा इसमें भी होगा तो दस एकम दस एक्स। अब आप घटाते हैं, यहाँ क्या करते हैं, घटाते हैं, घटाएंगे तो चिन्ह माइनस का लगाना है और दस से दस कट जाएगा, बीच में दस घटाएंगे तो दस बचेगा, क्या बचेगा, दस बचेगा, प्लस यहाँ तीस बचा है। अब क्या करना है भाई, अब आपको ध्यान देना है अब सामने में क्या बचा है। अब सामने में सिर्फ दस एक्स बचा है। अब इसी में गुणा करके यहाँ की पहली संख्या लाना है। यहाँ भी हमें सेम पहला अंक जैसा डिट्टो अंक लाना था, इसलिए हमने इसमें कुछ गुणा किया, इसलिए मैंने सिर्फ एक्स लिखा और क्या लाना है उसको मैंने उधर लिखा। अब आपको क्या लाना है, दस एक्स लाना है। तो एक्स तो है, एक्स तो आ जाएगा, सिर्फ एक एक्स आ जाएगा, दस लाना है इसके सामने, तो आपको दस लिखना पड़ेगा। क्या लिखना पड़ेगा, दस। तो दस एकम दस एक्स, दस एकम दस। अब इसमें एक्स क्यों नहीं लिखा, क्योंकि यहाँ भी एक्स नहीं है, यहाँ भी नहीं है, दोनों में एक्स नहीं है तो सिर्फ दस आएगा। अब आप घटाते हैं तो माइनस का चिन्ह लगाते हैं तो दस से दस पूरा कट गया, तीस में दस जाएगा बीस बचा। अतः मैं बोल सकता हूँ शेषफल कितना है, बीस है। शेषफल कितना है, बीस है। अब इसको देखते हैं। अब दो एक्स में कुछ गुणा करके लाना है, बीस एक्स घात तीन। हमेशा इसमें गुणा करके यहाँ की पहली संख्या के जैसे बराबर संख्या लाना है, समान संख्या लाना है। तो जितने का भी गुणा करना है उसमें कर दीजिए, क्योंकि संख्या यही समान होनी चाहिए, इसी के जैसा होना चाहिए। तो दो एक्स के सामने अब आ चुका है बीस, मतलब दो बन चुका है बीस, तो दो पहाड़े में बीस कितने बार में आएगा, दस बार में आएगा। तो दो दहाम बीस, घात तीन लाना है, एक घात है मतलब आपको घात दो चाहिए। तो आपने गुणा किसका किया, दस एक्स की घात दो का गुणा किया। क्लियर है ना। अब आप देखिए दस दूनी बीस, घात दो घात एक घात तीन, दस एकम दस एक्स की घात दो, यहाँ एक्स नहीं है तो बस दस एक्स की घात दो। अब आप घटाएंगे तो माइनस का चिन्ह लगाएंगे, ये भाई कट गया, साठ में दस जाएगा पचास एक्स की घात दो प्लस सौ एक्स। क्लियर है। तो जैसा कि आपने देखा यहाँ बीस था तो दो दहाम आपने बीस लिखा, मतलब दस लिखा ऊपर में, तभी बीस आया। अब आपको देखना है कि पचास लाना है, तो दो पहाड़े में पचास कितने बार में आएगा, पच्चीस बार में आएगा, पच्चीस दूनी पचास, तो पच्चीस दूनी पचास, ये तो आ गया। घात दो लाना है ना, यहाँ एक ही एक्स है, मतलब आपको यहाँ एक्स लिखना है। तब एक्स एक्स की घात दो, पच्चीस एकम पच्चीस एक्स, अब घटाएंगे ये कट गया, सौ में पच्चीस आएगा पचहत्तर एक्स, ये आपका शेषफल है। अब आपको आया समझ में, कोई नियम नहीं, पजल सीखिए और क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। ध्यान ये रखना है ऐसे प्रश्नों में, यहाँ पर जो पहली संख्या लिखी है उसी में गुणा करके यहाँ जो पहली संख्या उसके जैसा डिट्टो अंक लाना है। अब आप जिसका भी गुणा कर सकते हैं कीजिए, पजल में आप सीख चुके हैं ना तो आपसे गलती नहीं होगा। एक प्रश्न और देखिए, ए में कुछ गुणा करके क्या लाना है, ए स्क्वायर लाना है, ए की घात दो लाना है, तो ए में ए का ही गुणा होगा। अब आप सीख चुके हैं तो ए का ही गुणा कीजिए, तो ए ए की घात दो, ए का गुणा बी से होगा तो ए बी हो जाएगा। घटाएंगे ये कट गया, ये माइनस होगा, दो ए बी में एक ही बी जाएगा। अब क्या घटेगा यहाँ, यहाँ कुछ नहीं है तो एक है, तो दो में एक जाएगा, एक ही ए बी बचेगा ना, दो में एक ही भी चला गया, एक ए बी बचा। अब प्लस बी की घात दो। अब क्या लाना है सामने में, देखिए जो सामने बचे वही लाना होता है। तो अब लाना है ए बी, ए तो है उसके साथ बी आ जाए, तो ए के साथ बी आ जाए मतलब बी का ही गुणा कीजिए, तो बी और ए का गुणा करेंगे तो ए बी, बी का गुणा अब बी से होगा तो बी की घात दो, दोनों कट गए, तो शेषफल क्या बचा भाई, शून्य बचा। आ गया समझ? अभी भी कोई डाउट है इसमें? है? कमेंट कीजिए।
ध्यान से देखिएगा, यही है वो गणित जिसको बनाने के बाद आपसे भाग वाला क्वेश्चन आराम से बन जाएगा। तो लिखने का तरीका क्या है, जो भाग देगा उसको ये जो हम डब्बा बनाते हैं ना, इसके बाहर लिखना है। पर ध्यान से देखिए, ये बिखरा हुआ है, जमा नहीं है। ये जमाना कैसे है, बड़ी घात वाले को पहले, उसके बाद छोटी घात, फिर संख्या। तो सबसे बड़ी घात है उसमें स्क्वायर, एक्स का स्क्वायर, उसको हम लिखेंगे पहले, फिर हम लिखेंगे प्लस चार एक्स, फिर हम लिखेंगे प्लस टू। ये जम गया ना, वैसे ही जमाना है इसको। तो सबसे पहले एक्स की घात पाँच, फिर पाँच के बाद चार होना चाहिए जो कि नहीं है, तो तीन को जमाएंगे, मतलब इसको पाँच एक्स की घात तीन, तीन के बाद दो वाला कौन सा है, ये है, तो हम लिखेंगे तीन एक्स की घात दो, फिर लिखेंगे एक्स वाले को जो कि है पाँच एक्स, फिर लिखेंगे तीन। अब आपने ये लिख लिया ना, अब आप सॉल्व कीजिए बहुत आराम से। देखिए समझा इसलिए रहा हूँ इसको, तीन अंक हो, चार अंक हो, दस अंक हो, इसको देख के डरना नहीं है कि हम तो सिर्फ एक दो अंक वाला सीखे हैं, ये कैसे बनेगा। अंक जितना भी बड़ा हो, आपको बस ये ध्यान देना है सबसे सामने में क्या लिखा गया है इधर, क्योंकि उसी में गुणा करके यहां जो सामने में लिखा गया वही अंक लाना है। तो जिसका भी गुणा करना है आपको कर देना है, और जो गुणा करेंगे उसको यहां लिखिए, वो बारी बारी जितनी भी संख्या है उसे वो गुणा करके नीचे लिख दिया जाएगा और क्वेश्चन आसानी से बन जाएगा। तो देखिए एक्स घात दो में कुछ गुणा करके एक्स घात पांच लाना है, तो दो को पांच में बदलना है, मतलब दो में क्या जोड़े कि पांच हो जाए, तीन जोड़ेंगे ना, तो हमें लिखना है एक्स की घात तीन। क्या लिखना है, एक्स की घात तीन, तीन और दो का गुणा जब होगा, मतलब एक्स, एक्स की घात तीन, एक्स की घात दो का गुणा होगा तो दो और तीन जुड़ के पांच हो जाएगा। तो आपने संख्या लिख लेना, लाइन से उसका तीनों में गुणा कर दीजिए। तो पहले इसके साथ गुणा होगा तो एक्स की घात पांच होगा, फिर गुणा इसके साथ होगा तो चार एक्स की घात तीन और एक्स की घात एक जुड़ के हो गया चार, कितने हो गया चार। परंतु क्या यहाँ चार है, नहीं है, तो उसको अब यहाँ मत लिखिए, उसको हम आगे लिखेंगे, चार की घात चार यहाँ। अब इसका गुणा इसके साथ होगा ना, तो दो एक कम दो एक्स की घात तीन। अब देखिए, अब आपको पांच वाला पांच के साथ, तीन वाला तीन के साथ दिख रहा है ना, चार वाले का जोड़ा ही नहीं है, इसलिए उसको मैं लास्ट में लिखा हूँ। तो हमने बस एक संख्या लिखी थी, तीनों में लाइन से गुणा कर दिया, संख्या आ गई। अब मैं इसको घटाऊंगा, ये भाई कट जाएगा, ये कटेगा तो पांच में दो जाएगा, तीन बचेगा, ये किसी के साथ नहीं कटेगा क्योंकि इसकी घात बड़ी है, इसको हम पहले लिखेंगे। पर घटाने के लिए जब माइनस लगाते हैं तो जो ये प्लस था ना, अब वो माइनस हो गया, इसलिए सामने माइनस, और यहाँ ये प्लस है बड़ी संख्या, तो यहाँ क्या रहेगा भाई, प्लस रहेगा, प्लस अब इसको लिखेंगे तीन एक्स घात दो को। क्लियर है। अब यहाँ पर आपको दिक्कत नहीं हुआ तो अब नीचे को देखिए, अब मुझे लाना है माइनस चार एक्स घात चार, माइनस चार एक्स घात चार। कभी भी अगर सामने में माइनस लाना हो और अगर यहाँ माइनस नहीं है तो पहला चीज आपको माइनस ही लिखना है, क्योंकि माइनस प्लस माइनस माइनस आ गया ना। चार लाना है, यहाँ एक है, मतलब चार का ही गुणा करेंगे तो चार एक कम चार भी आ गया। घात दो है, यहाँ पर घात चार है तो दो में दो जोड़ेंगे तब चार आएगा, मतलब एक्स घात दो लिखना है। तो पूरी संख्या तो लिख ली हमने, माइनस चार एक्स घात दो, बस उसको तीनों में गुणा कर देंगे। तो पहले में गुणा हो गया, माइनस माइनस प्लस माइनस, चार एकम चार, दो घात और दो घात हो गए घात चार, माइनस प्लस माइनस, चार चौक सोलह, एक्स वन और एक्स टू हो गए X three, minus plus minus, चार दूनी आठ, एक्स टू है तो बस एक्स टू होगा, यहाँ तो एक्स है ही नहीं। अब हम घटाएंगे तो माइनस का चिन्ह लगाएंगे। अब आपको ध्यान देना है, ये माइनस लगाने के बाद अब ये प्लस हो गया, मेन चिन्ह क्या हो गया, प्लस हो गया, इसलिए मैं इसको ब्रैकेट में लिख दिया कि वो प्लस हो गया। अब माइनस प्लस करते हैं तो ये कट गया, और ये भी प्लस ये भी प्लस जुड़ेगा तो सोलह और तीन उन्नीस, एक्स की घात तीन, आठ भी प्लस तीन भी प्लस तो आठ तीन ग्यारह, एक्स की घात दो। अब आपको लिखना है प्लस पाँच एक्स को। अब सामने में उन्नीस लाना है, क्या लाना है उन्नीस, और घात तीन लाना है और पहले से घात दो है, मतलब x को सिर्फ x चाहिए क्योंकि दो एक्स में एक एक्स का गुणा होगा तो घात तीन हो जाएगा और सामने में उन्नीस लाना है तो आप उन्नीस लिखेंगे। उन्नीस से कम, अच्छा x भी लिखना है, उन्नीस से कम उन्नीस, एक्स की घात एक और दो हो गए तीन, उन्नीस चौक छिहत्तर, उन्नीस से कम उन्नीस, उन्नीस दूनी अड़तीस, उन्नीस सत्तावन, उन्नीस चौक छिहत्तर, एक्स एक्स की घात दो, उन्नीस दूनी अड़तीस, एक्स घटाने के लिए माइनस का चिन्ह लगाया, कट गया। छिहत्तर में ग्यारह जाएगा, हाँ जाएगा, तो छः में एक गया पाँच, सात में एक गया छः, बड़ी संख्या के सामने माइनस तो माइनस, एक्स की घात दो प्लस नहीं यहाँ भी माइनस होगा, अड़तीस में पाँच गया भाई कितना बचेगा तैंतीस एक्स बचेगा, कितना बचेगा तैंतीस। अब तीन को लिख लेते हैं, माइनस पैंसठ लाना है तो माइनस पैंसठ ही लिखेंगे, घात दो है, हाँ यहाँ भी घात दो है वो आ जाएगा, तो बस माइनस पैंसठ की घात दो, पैंसठ दूनी एक सौ तीस, एक सौ तीस का दूना दो सौ साठ, तो हम लिखेंगे दो सौ साठ, पैंतीस चौक, सॉरी यार पैंसठ चौक दो सौ साठ, पैंसठ चौक दो सौ साठ है ना, तो यहाँ पर हम लिखेंगे माइनस दो सौ साठ एक्स प्लस, नहीं नहीं माइनस है तो यहाँ भी माइनस पैंतीस दूनी एक सौ तीस, क्योंकि साठ दूनी एक सौ बीस तो पैंसठ दूनी एक सौ तीस। घटाने के लिए माइनस करेंगे ना, सब में प्लस का चिन्ह हो गया सबका, ठीक, क्या हो गया सब प्लस हो गए, प्लस प्लस ये कट गया। दो सौ साठ में तैंतीस आएगा तो तीस चला गया तो दो सौ तीस बचेगा, तीस में तीन भी चला गया तो दो सौ सत्ताईस बचेगा, माइनस नहीं प्लस में, और यहाँ पर एक सौ तीस में तीन जुड़ जाएगा तो ये हो जाएगा एक सौ तैंतीस। तो आपका आंसर होना चाहिए ये, जो कि एकदम करेक्ट है। प्रश्न ये समझाने का उद्देश्य बस यही था, तीन चार पाँच अंक दिए हो तो आपको कंफ्यूजन नहीं होना है, बस ध्यान ये रखना है पहले संख्या में गुणा करके यहाँ की पहली संख्या लाना है। अगर यहाँ पचास लिखा होगा तो हम पचास का गुणा करेंगे, है ना, दो होगा तो पच्चीस का गुणा करेंगे, भाई कुछ भी गुणा करेंगे इसमें लाना बस यहाँ की पहली संख्या है और उस संख्या को लिखने के बाद वो सबके साथ गुणा करके आ जाएगा, जो जिससे कटेगा उसको काटना है, जो नहीं कटता उसको सामने लिख देना है और खेल खत्म कर देना है। बेसिक चीज़ बताता हूँ, ध्यान से देखिएगा। हमेशा एक मान पी एक्स में दिया रहता है और दूसरा मान जी एक्स में दिया रहता है, ठीक। अब पूरा खेल किसके साथ होना है, जी एक्स के साथ होना है, क्योंकि यहाँ पर जो मान दिया रहेगा आपको जी एक्स के बराबर शून्य मानना है, उसके मान को पक्षांतर करना है, उसके साथ एक्स होता है, एक्स का मान निकलता है और क्वेश्चन के एक्स के जो मान होंगे उसको इसमें रख के सॉल्व करना है। अब मुखाग्र तो बहुत बोल दिया, प्रैक्टिकल दिखाए बिना समझ में आने वाला नहीं है, तो चलिए प्रैक्टिकल देखते हैं फटाक से।
ये मैंने इस प्रश्न को देकर के बोला शेषफल प्रमेय की सहायता से शेषफल ज्ञात कीजिए। करना क्या है, हल करने की प्रक्रिया जी एक्स बराबर शून्य मानना है, ये शून्य लेना है, मानना है या लेना है। फिर जी एक्स का मान आपको पता है ये, तो इस तरफ आप क्या लिखेंगे, एक्स प्लस वन बराबर शून्य। एक्स का मान निकालना है यहाँ, जिसको इसमें रखना रहता है, तो एक्स के साथ जो भी है ना प्लस वन माइनस वन जो भी पक्षांतर कीजिए, तो प्लस वन इधर क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। मान निकल गया एक्स का, बस इतना ही करना है, एक्स का मान निकालना है, निकल गया। अब आपको बताना है कि अब आप एक्स के जगह एक रख रहे हैं, माइनस एक, और जहां जहां एक्स दिखे वहां वहां माइनस वन को रख दीजिए, तो दो का दो रहेगा, रख दिए। अब ब्रैकेट में लिख लीजिए जो माइनस वन दिया हूँ उसको, घात दो है घात दो लगा दीजिए। अब यहाँ पर एक्स है, वहां भी आपको माइनस वन लिखना है, ब्रैकेट में लिख दीजिए माइनस वन प्लस दस का दस, क्लियर। तो बस यहाँ से आपको जीरो मान करके पक्षांतर करके एक्स का जो भी मान निकालना है उसी को जहां जहां एक्स होगा पी एक्स में वहां वहां रख देना है एक्स के मान को। रख दिए। अब गुणा करना तो आता होगा, माइनस वन को दो बार गुणा करेंगे तो माइनस माइनस प्लस वन, मतलब दो एक कम दो, minus plus minus plus minus एक प्लस दस, ये भी प्लस ये भी प्लस, तो दोनों जुड़ के हो गया दस दो बारह, और ये कट जाएगा तो हुआ ग्यारह। अतः आपका शेषफल प्रमेय की सहायता से जो शेषफल निकला वो है ग्यारह। आ गया समझ में? तो I hope आपसे प्रश्नावली दो बन जाएगा। अब आपको सिखाता हूं मध्यपद तोड़ो। मध्यपद तोड़ते हैं, चलिए। वैसे तोड़ा जाता है हड्डी को, पर आज हम मध्यपद तोड़ेंगे। Are you ready guys? <laughs> मध्यपद तोड़ो। मध्यपद को और क्या बोलेंगे? गुणनखंड कहेंगे। क्या कहेंगे? गुणनखंड। और क्या कहेंगे? और भी कुछ कहते हैं जो कि हमें चैप्टर के आगे वाले चैप्टर्स में मिलेंगे, तब हम जानेंगे। अभी के लिए बस इतना ही, मध्यपद तोड़े। अब मध्यपद होता क्या है? जनरली इस टाइप के प्रश्न में आपको एक समीकरण दिया रहेगा। क्या दिया रहेगा? समीकरण। हम्म, समीकरण दिया रहेगा, इसके बाद बराबर में शून्य भी होगा, फिर इसके बाद क्या होगा? हम्म, आपको इसमें मध्य पद को तोड़ना है, मतलब ना तो पहली संख्या को कुछ होना चाहिए ना तो अंतिम संख्या को कुछ होना चाहिए, पर बीच का बदल जाना चाहिए, वो गायब हो जाना चाहिए, उसी को बोलते हैं मध्य पद तोड़ो, मतलब मध्य पद हटाओ। करना क्या है, मान लेना है कि ये ए है, बी है और ये सी है। तो नियम यह कहता है मध्य पद का कि आपको ए और सी को गुणा करना है और देखना है कि क्या आता है। ठीक, अब गुणा करने पर जो आएगा, गुणा करने पर जो भी आएगा, तो जिनका गुणा करके आपने जो भी लाया उन्हीं को जोड़ घटा करके, मतलब इन दोनों को जिसको गुणा किया उन्हीं को जोड़ो या तो घटाओ, और जो बीच की संख्या है बी वो लेकर के आओ, जो बीच की संख्या है ना बी वो लेकर के आओ। ये कहता है मध्यपद तोड़ो। एग्जाम्पल के लिए पहला पद ए और अंतिम पद सी दोनों का मैं गुणा करता हूं तो दो पंचे होते हैं दस, कितना होगा भाई दस। अब जिनका गुणा करने से दस आया उन्हीं को जोड़ घटा करके बीच की संख्या आनी चाहिए जो कि सात है, तो दो और पांच को गुणा करने पर दस आया, दो और पांच को जोड़ूंगा तो सात आ जाएगा, आ गया। तो यहाँ कुछ नहीं सोचना है, ये तो सरल है। पर सोचने का काम कहाँ होता है? सोचने का काम वहां होता है जहां पर इनको जोड़ने घटाने से सात या जो भी बीच की संख्या वो नहीं आती। हाँ, ध्यान से देखिए, हम आपको बताते हैं अपने चैनल में एक ऐसा प्रश्न।
तो यह है वो प्रश्न जहां पर हमें दिखा तीन चौक बारह। इस नियम के अकॉर्डिंग अगर हम गुणा करके देखते हैं तीन और चार का, मतलब ए और सी का, तो क्या आया भाई, बारह आया। जिसको गुणा करके बारह आया उनको मैं जोड़ता हूं ना तो ग्यारह नहीं होता, सात हो जाता है, और अगर मैं घटाता हूं तो माइनस एक हो जाता है। पर लाना क्या है, ग्यारह लाना है। आया क्या, नहीं आया। तो दिमाग लगाना पड़ता है यहाँ। अब दिमाग है तो लगाओ और क्वेश्चन को बनाओ। चलिए बता दो कि करना क्या है। ऐसे प्रश्नों में आपको ध्यान ये देना है कि गुणा करने पर जो आया वो अंक आपको नहीं बदलना है, उसको बदलना ही नहीं है, अंक वही लाना है। पर जिनका गुणा किए है ना उनको बदल देना है। मतलब गुणा करने पर बारह आए पर संख्या दूसरी हो, तो ऐसी और कौन कौन सी संख्या जिसका गुणा करने पर बारह आए, मतलब जिनका गुणा में बारह आए, तीन और चार को छोड़ करके, ठीक। हम्म, छह दूनी बारह, छह दूनी बारह, छह में मैं दो जोड़ूंगा तो आठ हो जाएगा, छह में दो घटाऊंगा चार हो जाएगा, क्या ग्यारह आएगा, नहीं आएगा, मतलब ये भी फैल। तीन चार छह दो फैल। और किसके पारे में बारह आता है, हम हम्म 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 आपको पता है, मुझे तो पता है, चलिए बता देता हूँ। वो संख्या है, हाँ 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 हाँ, ब्लैक में लिखता हूँ, बारह और एक, तो बारह कम बारह, बारह में एक गया ग्यारह। वाह भाई, ये तो काफी सरल था, तो पहले क्यों नहीं बताया, बस मैं आपको समय दे रहा था। हाँ, तो वो है बारह माइनस एक। तो नियम फॉलो हुआ कि नहीं, हमने गुणा करके देखा बारह ही आना था, आ गया। हमने फिर उनको जोड़ घटा करके देखा ग्यारह आना था, वो भी आ गया। तो अब मध्य पद को हटाना है और उसके स्थान पे बारह माइनस एक लिखना है। तो ये बिल्कुल नहीं बदलेगा, इसको वैसे ही रखेंगे। बदलेगा ये बारह एक्स में एक एक्स आएगा तब बचेगा ग्यारह, तो आपको लिखना है बारह एक्स माइनस एक्स प्लस चार बराबर शून्य। समझ में आया क्या? हाँ, अब चूंकि ये मैं अपने मन से दिया था, एक्चुअल में अगर ये क्वेश्चन होगा तो यहाँ भी माइनस लगा रहेगा। तो चलिए अभी लगा लेते हैं ताकि आपको अभी एक्स्ट्रा कोई डाउट ना हो। तो समझ लीजिए यहाँ पर पहले से माइनस था। अब मध्य पद तोड़ में आपने देखा ग्यारह के स्थान पे अब हमने बारह माइनस एक्स लिख दिया। अब वो है क्या, ये वही संख्या जिसको घटाने से बीच की संख्या है ग्यारह। अब बीच में लिख लिया ना, तो दो दो का जोड़ा बना लीजिए और उनके बीच में कॉमन निकाल लीजिए, बाहर निकाल लीजिए कॉमन। दोनों में देखिए क्या दिख रहा है, दोनों में देखो एक्स दिख रहा है ना, दोनों में तीन का पहाड़ा भी है, तीन एकम तीन, तीन चौक बारह, तो बाहर क्या निकलेगा, तीन भी निकलेगा और एक्स भी निकलेगा, क्योंकि दोनों है उसके अंदर इस वाले ब्रैकेट में। तो तीन बाहर आ गया, एक्स भी बाहर आ गया, डबल एक्स होने के कारण एक एक्स बचेगा, एक एक्स बचा। यहां पर तीन के पहाड़े में बारह कितने बार में आता है, चार बार में, प्लस है तो प्लस, तीन चौक बारह, और इसका एक्स जो है वो तो बाहर आ चुका है, तो सिर्फ क्या बचा अंदर में, एक्स प्लस चार बचा। अब यहां देखिए क्या कॉमन है दोनों में, कुछ भी नहीं है, यहाँ एक्स है लेकिन वहां नहीं है, यहाँ चार है पर यहाँ नहीं है, तो कुछ भी कॉमन नहीं है। तो जिस क्वेश्चन में कुछ भी कॉमन नहीं होता वहां पर एक होता है, जिसका कोई नहीं उसका खुदा है। <laughs> गाना है। तो दोनों में कुछ नहीं है तो एक है, तो आप एक को बाहर निकालेंगे, एक बाहर आ गया तो अंदर में एक्स माइनस माइनस प्लस चार बराबर शून्य। अब हमेशा अंदर में सेम संख्या होनी चाहिए जो आपने कॉमन निकाला दोनों तरफ से, तो देखिए दोनों सेम है ना, तो उसको एक बार लिखना है, और जो बाहर में है बेचारे लोग उनको घर देना है, मतलब ब्रैकेट के अंदर लिखना है। समझ में आया क्या?
ऐसे ही बनाना है आपको इसको। चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं। काली की गाड़ी नहीं, काले रंग की गाड़ी अटकी हुई थी, नीले पे हम सवार थे। अब हम बनाते हैं इसको। यहाँ पर दो और पाँच का गुणा करने से दस आया था और उसी दो में पाँच को जोड़ने से सात भी आ गया था। यहाँ पर नई संख्या नहीं सोचनी, तो कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जहाँ पर नई संख्या नहीं सोचनी पड़ती, वो वहीं दी रहती है, दी रहती है, दिए रहती है, देखना पड़ता है। तो चलिए, बदलना नहीं है दो एक्स घात दो को, ना ही बदलना है पाँच को। तो क्या बदलता है भाई? बदलता है बीच की संख्या, तो बीच को बट अब हटा देते हैं। सात कैसे आया? पाँच में दो जुड़ के या दो में पाँच जुड़ करके, तो मैं लिख दूंगा दो एक्स प्लस पाँच एक्स, क्योंकि देखिए दोनों में एक्स है, एक्स एक बार लिखेंगे, दो में पाँच जुड़ेगा तो सात आ जाएगा। क्लियर? जोड़ा बनाना है जैसे इसमें बनाए थे, कॉमन निकाल लेंगे जैसे इसमें निकाले थे। कैसे निकाले थे? दोनों में एक्स था, यहाँ भी दोनों में एक्स है, दोनों में एक्स है तो एक्स बाहर आया, दोनों में दो भी है ना तो दो भी बाहर आया, दो भी बाहर आया, एक्स भी बाहर आया, डबल एक्स है तो एक एक्स बचेगा, पूरा दो एक्स बाहर आ चुका है, ये देखिए पूरा। तो यहाँ कुछ नहीं बचा, तो जहाँ कुछ नहीं वहां एक बचेगा, एक लिख दिए। ये देखो कितनी दूरी है इनके बीच में, बहुत नाराज है लोग एक दूसरे से। चलो पास ले आते हैं, पास पास, ये तो गुटका है। अब दोनों में पाँच है, पाँच को बाहर निकालें, यहाँ एक्स बचेगा, यहाँ से पाँच बाहर आ गया ना तो यहाँ कुछ नहीं बचा, मतलब एक बचा। अब देखिए फिर से दोनों में सेम चीज बचा, तो इसलिए एक बार लिखेंगे और बाहर में जो है उसको घर दे देंगे, मतलब दो एक्स प्लस पाँच। आ गया आपका आंसर, आ गया आपका आंसर, बस हो गया भाई। कितना समय हो गया, एक अध्याय कंप्लीट नहीं हुआ है। अब दोनों तरह के प्रश्न आपसे बन जाएंगे, करने वालों को छोड़ करके, पर एक को इग्नोर कीजिए, कम से कम बाकी के क्वेश्चन बनाइए। लगभग आपको बारह ग्यारह प्रश्न मिलेगा, कम से कम दस ठो बनाइए और हमें कमेंट करके बताइए। तो वहां पर आपको ध्यान ये देना है कि गुणनखंड लिखने के लिए एक छोटा सा फार्मूला है, x माइनस अल्फा और x माइनस बीटा। अब ये भाई अल्फा है ना, पता नहीं कैसा दिख रहा होगा, पर आपको याद रखना है कि x माइनस अल्फा और x माइनस बीटा। अब ये जो दो ब्रैकेट में, मतलब एक ब्रैकेट में जो दो मान देते हैं ना, उन्हीं में से एक होता है अल्फा, एक होता है बीटा। तो आपको मानना है कि पहली संख्या तीन अल्फा है, दूसरी संख्या पी चार बीटा है। अब इनकी तुलना बहुपद से करना है, जो कि होता है a x square plus b x plus c से। उसके बाद आपको लिखना है ये, और इसके बाद आपको लिखना है ये, मतलब सूत्र x माइनस अल्फा और ब्रैकेट में x माइनस बीटा। फिर आपको पता है ना अल्फा का मान तीन, तो तीन लिखिए, चार पता है ना बीटा का मान, तो चार लिखिए, बस हो गया, हो गया गुणनखंड, बस खत्म, टाटा बाय बाय। गुणनफल ज्ञात कीजिए, ठीक। तो गुणनफल और योगफल का छोटा छोटा एक सूत्र है, याद कर लीजिए और फटाफट क्वेश्चन बनाइए। योगफल होता है बी बटे ए, गुणनफल होता है सी बटे ए। अब बी में होता है माइनस और सी में होता है प्लस, पर क्वेश्चन होता है सरल। क्वेश्चन कैसा होगा? एक समीकरण होगा। क्या होगा? एक समीकरण, जैसे कि ये, ठीक, अरे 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 अंक लिखो भैया, अंक, ठीक। यहां पर भी आपको तुलना करना है बहुपद से, जो कि होता है a x square plus b x plus c से। फिर लिखना है कि ए का मान हो जाएगा दो, बी का मान हो जाएगा दस और सी का मान हो जाएगा पांच। ये मैंने फट से कैसे लिखा, एक्स स्क्वायर के सामने जो भी होगा ना, के ए बी सी डी जो भी होगा वो ए का मान होगा, उसको ए बराबर लिखिए। बीच में जो होगा वो बी का मान होता है, उसको बी बराबर लिखिए। सी तीसरे नंबर में होता है, तो तीसरे नंबर में जो भी है उसको सी का नाम दीजिए और लिख लीजिए। अब लिखिए शून्यकों का योगफल बराबर माइनस बी बटे ए, और बी का मान क्या है, दस है तो दस लिख दीजिए, ए का मान क्या है, दो है तो दो लिख दीजिए, कटता है तो काट दीजिए, दो पंचे दस, ये आपका आंसर है। अब आपको निकालना है शून्यकों का गुणनफल, सी बटे ए, सी पाँच है, ए दो है, कटेगा नहीं कटेगा तो यही आंसर है, यही आंसर है, बस हो गया भाई। मैं अब इससे ज़्यादा नहीं बताऊंगा, बहुत सरल था ये, अब इसको ध्यान से देख लीजिए और इसको कंप्लीट कर लीजिए। हाँ, योगफल का सूत्र और गुणनफल का सूत्र याद हो गया। ये रहे आपके क्वेश्चन, जहां पर ये ए, ये बी और सी, अब ए बी रखना बस है, इतना तो कर सकते हैं ना, जहां बी है वहां बी का मान रखिए, जहां ए है वहां ए का मान रख लीजिए, कटता है तो काटना नहीं तो छोड़ देना है और क्वेश्चन हो जाता है सॉल्व। क्या मुझे राहत मिली? हाँ भाई मिल गई। इसके बाद इसमें कुछ प्रश्न नहीं है। तो आज की क्लास खत्म। कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं, समझ आया कि नहीं। मैंने पूरे प्रश्न इसलिए सॉल्व नहीं करवाए क्योंकि मैं ये नहीं चाहता कि आप किसी के ऊपर पूर्णतः डिपेंड हो जाएं। कुछ चीज़ सीख करके ना अगर आप उस पूरे प्रश्नावली को खुद से बना सकते हैं तो ये आपके लिए सबसे बड़ी अचीवमेंट है, और अगर आपसे बन गया तो वो हमारे लिए अचीवमेंट है, खासकर मेरे लिए, क्योंकि मैं, मैं आपको सिखा रहा हूँ। तो मैं यही चाहूँगा कि हर चैप्टर का एक बेसिक नियम बता दूं, कुछ एग्जाम्पल बता दूं, और उसकी सहायता से आप जितने भी प्रश्न हैं उनको बना सके। कुछ कुछ नहीं बनेगा कोई बात नहीं, उसको मैं हूँ बताने के लिए, पर पहले मेहनत आप कीजिए, जितना बनता है उसको बनाइए, और हमारा जो उद्देश्य है उसको पूरा करने में अपना योगदान दीजिए। उद्देश्य क्या है हमारा? घर बैठे फ्री में आपको क्लास देना है, ताकि पैसे की दिक्कत के कारण, समय की दिक्कत के कारण, दूरी की दिक्कत के कारण, किसी भी कारण से अगर आप ट्यूशन नहीं कर पा रहे हैं या स्कूल में भी अच्छे से समझ नहीं पा रहे हैं, तो आप बोर्ड एग्जाम में हैं, आप इसको स्किप ना करें। घर बैठे बैठे SDMsir से पढ़ाई करें, जहां पर आपको गणित, संस्कृत, हिंदी इन सभी विषय को कवर करवाया जाता है अगर आप दसवीं में हैं तो। साथ ही साथ बेसिक गणित के साथ साथ अकाउंट वगैरह भी चलता है, तो आपके भाई बहन दोस्त यार जो भी होंगे, जो अकाउंट्स पढ़ रहे होंगे, उनके साथ इस वीडियो को साझा कीजिए ताकि मेरे भी व्यूवर्स बढ़ जाएँ और आपकी सहायता से किसी को एक अच्छा क्लास मिल जाए। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां पर हम चैप्टर टू को कवर करेंगे। चैप्टर वन कंप्लीट हो गया। तो इसी उम्मीद के साथ कि आपको वीडियो अच्छा लगा, आप बैठ के देखते हैं, सीखते हैं और वीडियो को शेयर करते हैं। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।